नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना उत्तराखंड, आपके साथ मैं हूँ पल्लवी रविंद्र सिंह। उत्तराखंड में नया संवैधानिक संकट अब खड़ा हो चुका है। कुछ महीने पहले ही राज्य को तीरथ सिंह रावत के रूप में नया सीएम मिला था। अब विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने दावा किया है कि एक बार फिर से राज्य का मुख्यमंत्री बदलना पड़ सकता है। कांग्रेस के पूर्व विधायक नवप्रभात ने ये दावा किया है। इसके पीछे उन्होंने वजह भी बता डाली। हरीश रावत की सरकार में परिवहन मंत्री रहे नवप्रभात ने कहा है कि मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत विधायक नहीं है। मुख्यमंत्री पद पर बने रहने के लिए उन्हें छह महीने के भीतर चुनाव जीतकर विधानसभा का सदस्य बनना होगा। इसकी समय सीमा 9 सितंबर को समाप्त हो रही है। उन्होंने आगे कहा कि जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा एक सौ इक्यावन ए के तहत विधानसभा चुनाव के लिए सिर्फ एक साल बचे तो उपचुनाव नहीं करवाए जा सकते। राज्य में अभी दो विधानसभा सीटें खाली हैं। विधानसभा का कार्यकाल मार्च 2022 में समाप्त होना चाहिए, यानी कि केवल 9 महीने बचे हैं। इसलिए सीएम रावत के लिए 9 सितंबर के बाद सीएम बने रहना अब संभव ना हो पाएगा। इसलिए ऐसे में उत्तराखंड बीजेपी को एक बार फिर से अपना मुख्यमंत्री बदलना पड़ेगा। तो कोटद्वार नजीबाबाद ब्रांच लाइन पर जल्द ही ट्रेन 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ेगी। बीते अप्रैल माह में उत्तर रेलवे की ओर से कोटद्वार नजीबाबाद रेल लाइन पर विद्युतीकरण का काम पूरा कर लिया गया, जिसके बाद से कोटद्वार दिल्ली के बीच चलने वाली चेयर कार सिद्धबली जनशताब्दी एक्सप्रेस को भी इलेक्ट्रॉनिक इंजन से संचालित किए जाने लगा। इससे पहले तक इस रूट पर नजीबाबाद से कोटद्वार के बीच डीजल इंजन से ट्रेन संचालित की जाती रही। विद्युतीकरण के बाद अब रेलवे ने वर्षों पुराने ट्रेन के स्थान पर नया रेल ट्रैक बिछाने की तैयारियां भी शुरू कर दी, जिससे ट्रेनों की गति में इजाफा होगा और समय भी बचेगा। रेल अधिकारियों का कहना है कि रेलपथ विभाग ने प्रथम चरण में 8 किलोमीटर रेल ट्रैक बदलने के लिए अनुमति प्राप्त कर ली है। नजीमाबाद से कोटद्वार के बीच की दूरी 24 किलोमीटर है। करीब तीन दशक पूर्व डाली गई बावन केजी क्षमता की रेल लाइन की मियाद लगभग पूरे महीने के लिए आपको बताते चले, रेलवे ने नई रेल लाइन बिछाने का फैसला भी इस पूरे मामले पर कर लिया है। तो टिहरी झील में आज से स्पीड और सामान्य बोटों का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। दोपहर 12 बजे तक करीब 10 पर्यटक बोटिंग के लिए पहुँच चुके थे। बोट यूनियन से जुड़े लोगों ने बोटों का संचालन शुरू करने से पहले झील में दुग्ध अभिषेक किया। बोटिंग करने आने वाले आपको बताते चले पर्यटकों को बहत्तर घंटे पूर्व की कोविड नेगेटिव रिपोर्ट अनिवार्य रूप से साथ लानी होगी। शारीरिक दूरी के साथ ही बोटिंग क्षमता की 50 फीसदी सीटों पर ही पर्यटकों को बैठना होगा। बयालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली टिहरी झील में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के कारण 30 अप्रैल 2021 से बोटिंग का संचालन पूरी तरीके से बंद कर दिया गया था। वर्तमान में झील में निन्यानवे बोटों का संचालन होता है। प्रशासन की गाइडलाइन के अनुसार आज से झील में सशर्त बोटिंग गतिविधियां शुरू कर दी गई। झील में रोमांच का सफर शुरू होने से साहसिक खेलों के शौकीनों, पर्यटकों और बोटिंग व्यवसाय से जुड़े लोगों ने राहत की सांस ली।